इसका लास्ट पार्ट है अगर आपने इसके पीछे के पार्ट नहीं देखें तो उसका लेंगा को मैं डिस्किप्शन में दे दूंगा तो यहां पर यह टॉपिक आ रहा हुआ है डिमांट्स फर इक्वालिटी एंड जस्टिस इसे बताया हुआ है कि जो लोग थे अब उनके जो ब्राह्मन नहीं थे वह से अवाज उठाना सुरू कर दिये क्योंकि उनके साथ बहुत गलत हो रहा था जैसे कि पहले यहां पर देखो जो सत्नमी मूव्मेंट है जो कि उठाया गया था गसीदस जो लोग है गसीदस से अपोसे ग्रूप है लोग का जो की लेदर वर्क क लिए करते हैं मतलब कि जो मरे हुए जानर होते हैं के इसकीन को यूज करना और और कुछ पानाना जैसे बैग यह सब हो गया तो इस वैसे सोसाइटी में इनको बहुत गंदा माना जाता था और इंके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था तो यहां पर लोग मूवमेंट क को ऐसे यह वार करते हैं जिसके अंदर जो है यह करके यहां पर मुफमेंट करने लगता हुआ है स्री नरायना गुरू के बारे में जो कि कैरला से बिलॉंग करते थे और इजवाहा कास्ट के थे इजवाहा जो है वो आपके को बिलोर कास्ट है कि यहां वोगाई सानत हैं सारे इंसान बाई एक हैं सब आपकर बराबर अब यहां पर इनका एक statement था बहुत ही famous था वो था औरू जाती औरू मतम औरू दैवं मनुस्यनू तो यहां पर इसका मतलब है one caste, one religion, one God for humankind और इसका simply मतलब है कि जितने भी लोग है वो सब एक समान है तो यहां पर आप देख सकते हो कि lower caste के द्वारा movement वो शुरू हो गया थ आप देखा यहां पर जो lower caste कास्ट्वाइल लोग थे जो कई पहले जो एब अपर कास्ट्वाइल के अंडर में काम किया कर देख उनकी बातों को मानते थे और वो काम करना छोड़ रहे थे यहां पर जो हो बोलते ना आत्मस सम्मान की बात उनकी हारी थी वह बहुते हम क्यो इसको ध्यान से सुनेगा इसमें बात करने वाले हैं जोती राव फुले के बारे में जिनों ने 1827 में जनम लिया था उस समय जो लोवर कास्ट के जो लीडर्स थे उनमें से ये भी एक उसके लीडर थे और ये जो है बहुत ही या फिकाव मोस्ट वोकल थे मतलब कि बहुत अब प्रचार प्रसार करते हैं ठीक है तो इनकी पढ़ाइक अमने देख लिया अब देखो बड़े होने पर जो है इन्हों ने ब्राम्माट्स को पर अटैक करते वे बोला कि यह जो ब्राम्माट्स जो लोग है ठीक है यह अपने आपको सुपेरियर बताते मिस उच्छ बत है इसमें जिस कास्ट के लोग रहते थे वह कौँषे कास्ट के थे तो जो ब्राम्माट्स देन्स के अधिडिया में किनको जह कहा है लोः कास्ट अब इसी चीज को जो जो इरा फुले यह ले हो गह बहुत अच्छे से काम करते थ mental करें और माराथा कंटरिसाइड रही हैं Surpsy महाराष्ट का कंटरिसाड मतलब कि एसा या द stylे की बात की जा रही है लहार महराश्ट से बिलॉंग कर दिते यसे साथ यहा पर यह महराश्ट के bारे में कह रहें अब यहाँपर यह कहते हैं कि जो सुद्रास है मिन्स जो भी लेवरण कास्ट है और अती सुद्रास मिन्स ऐंटचेबल उनल सबके एक होना पर देख लिया कि वह उनके बारे में क्या क्या कहें अब यहां पर बता हुआ है कि 1873 में फुले ने एक बुक लिखा जिसका नाम था गुलाम गिरी और इसका मतलब होता है तो देखो इसमें बताया हुआ था मिली कि जो अमेरिकन सिविल वर हुआ था उस समय के 10 साल पहले मतलों कि 1863 या उसके करीब में तो उसमें क्या हुआ था कि अमेरिका में जो है स्लेवरी जो कराया जाता था लोगों से उसका एंड हुआ था मतलब वहां पर लोगों ने वाइट पीपल थे अमेरिका में जो वाइट पीपल उनको सब सुविदा मिलता लेकिन जो ब्लैक पीपल उनको कोई सुविदा नहीं मिलता था तो एक चीज़ और आप देख सकते हो कि वहां पर कलर को लेकर भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था तो इस पैसे अमेरिका के ने आवाज उठाया ठीक है उनसे धाया जिन लोगों से उन्होंने आवाज चाहता ओ और Africa लेगा चीज़ यहां पर बताना चाह घुशना हैं फुले इंडियन IIowa लोबर कास्ट है उनको कि हम लोग भी करते हैं रिवोल्ट हम लोग अगर आंदोलन करते तो हमें भी जो आजादी मिल जाएकी तो यहां पर लोग देख सकते हैं कि इनका में मोटीव यहां यहां था कि जितने भी तरीके की इनिक्वालीटी सुसाइटी में उसको खतम किया जा वह और बड़ी हस्ती ने मतलब आगे चलाया उसको ठीक है जैसे कि डॉक्टर भीम रहा अंबेदकर हो गया है इवी रामा स्वामी नेकर हो गया है जो कि साउट से थे तो इस तरीके से जो है मूवमेंट जो चलता रहा तो यहां पर आपका टॉपिक आता है वो कुड एंट नहीं दिया जाता उनको बोला जाता कि आप नीचे बैटो जो पानी जहां पर पीने का था मिंस ठीक है नहीं अलाओ था कि आप पी सकते हो दूसरे बच्चों के साथ तो इस तरीके से बहुत ज्यादा इंको करें सोसाइटी में उसके बाही में लिखा उसके दबदबे के बारे में लिखा अब देखो 1927 में अमबेतकर यो थे और टैंपल मुवमेंट स्टार्ट करते हैं जिसके अंदर महरकाश्टक्र लोग जो यह इसमें हिस्सा लेते हैं यहां पर जो अंबेतकर थे उनका सिर्फ सिर्फ एक ही थौट था उनका सिर्फ एक ही मोटिफ था कि लोग को बताना कि वो लोग भी यूमेंस हैं यहां पर वी आर आलसो यूमें बिंग्स इसके अंदर यह बताते हैं कि वो लोग टैंपल के अंदर जाते थे वहां पर जो टैंक था जिसके अंदर सिर्फ अपर कास्ट से जो है जाना जाना चाहिए जैसे की इक्वालिटी और जो इसके अंदर आपका कस्टीज में नहीं होना चाहिए मतलब कि हिंदु ससाइटी में कोई भी कास्ट वाला जो है सिस्टम नहीं होना चाहिए और सब कोई इक्वल होने चाहिए तो देखो यह जाते थे वहाँ पर टैंक में से पाने पी लिया करते थे सबी लोग तो इस तरीके से जो भी ब्राम्मन लोग थे ठीक है जो भी आपर पुझारी यह सब बहुत गुस्ता हो जाते थे तो इस तरीके का जो मुवमेंट था वह लगबग अम सब्सक्राइब आपको टॉपिक आता है दन नौन ब्राम्मन मुवमेंट इसमें बताया हुए कि 20th सेंचुरी में ऐसे लोग जो कि ब्राम्मन नहीं थे और उनको अच्छा-कासा एक्सेस था है जो केसन का वेल्थ का और इंफुलेंस था तो वह लोग जो आरेन लोग थे व लोग है इंडिया के रहने वाले रहने वाले यहां के रहने वाले नहीं लोग रहने व्याइख इंघनटारा के बारे बताए George ब्लॉन करता थे और जो भी संस्क्रिट के स्क्रिप्ट हों अउन सब को पढ़ा करते थे नहीं बार सबके क्या होता है कि वह देखते हैं कि अपर कास्ट वाले होगाएं लोगर कास्ट वाले हो गया विशップ लोगowanमे नीचे बैठाना ये सब आप क्यों कियाहां मतलों कि इनको बहुत बूरा लगा कि आखेर सभी निए कि दिया भट होते हैं कि यहँ यहां पर तुम्हें अपना आवाज उठाना पड़ेगा इसलिए यहां पर यह बनाते हैं एक सेल्फ रिस्पेक्ट मुव्मेंट करते हैं यहां पर यहां पर यह कहते हैं यहां पर यहां पर उसके बाद बहुते हैं कि यहां पर आपके साथ इनिक्वारेटि हो रहा है इसके प्रति आप लोग चुछ आवाज उठाएगे इसके बार जो पैरियर थे वो मतलब जो भी हिंदु स्क्रिप्ट हो गया जैसे कोड्स ओफ मन्नु हो गया भगवत गीता हो गया रामायण हो गया ठीकिन इसके बारे में बहुत जाद इनको अपोस किया करते थे इसमें कुछ चीजे लिखी गई थी उसको यह अपोस किया करते उसके बार यह कहते थे कि जो अपना सिर्फ दबबा बना रहा है लोवर कास्ट के ऊपर और इस तरीके से वह बोलते हैं कि नहीं हम लोवर कास्ट वाले लोगों को कि आप लोग को एक जुट होना पड़ेगा और इसके साथ ही जो मैं थे वह अपने आपको वुमें से जो है और इसके पर देता हो इसके बोलते हैं यह बोलते हैं कित ठारा मुकुत मुकुत्म जो है यह आने अदे फा मुकुतम बंतलब है कि जो भी और ते होती है Surdo अपने जो कलिके व्यूंद्ग मैं कि द्मकों यहां पर दिखो क्या था कि छो भी यह लड़की का कवह सिम्फल सही है कि है в उसक−म उसका मन माना सो फिछ को हटाना चाहते थे अब देखो इसके आगे क्या है कि चलो मुत्म होना शुरू हो गया सब अवाज लग गया यहां पर फूलों पर आप लोग क्यों बनाते हैं तो यहां पर ब्रामन लोग रहता है कि यह जैसे चल रहा हैं वैसा ही चले मतलब नहीं चाहते देख की लोग का वाले को एकोलीटी मिले सो यहां पर यह लोगी अपना बनाते हैं सनातन धर्म सभा और भारत धर्म महामंडल और इसमें यह लोग सिर्फ इनका एक ही मोटीव है कि जो चीज चल रहा है वैसे चलने तो इसमें फिर बदल मत करो मतलब का सिस्टम है तो रहने दो तो आप सिंपल सब्सक्राइब कर देता हूं तो सबसे पहले यहां पर आता है दा ब्रामो समाज देखो इसमें जो भी रिफॉर्मर्स थे उनका सिफ एक मोटिव यहां था कि जैसे उपनिसद हो गया या फी किसी पुरानी किताबों में जो भी सेक्रिफाइज लिखा हुआ है मतलब ऐसा च हुआ है जैसा लोग अभी कर रहे है ठीक है वो प्रैक्टिस अभी कर रहे है तो उस चीजों खतम करना जैसे कि हमने देखा था वो जो है पीट में छेट करके जो लटका करते थे ठीक है पुराने में ना यहां पर सेकंड आपका आता है डिरोजियो एन यंग बेंगाल इसे से मिली यहाँ था कि जो हैंडरी लुइस विवान डिरोजियों थे जो कि एक टीचर दे हिंदू कॉलेज के कलकत्ता में सो 1820 में आपने चात्र से बोलते हैं कि जाके बड़े जो भी लोग है उनसे यह कोस्टन करो कि आके जो यह ट्रेडीशन होगा कस्टम है जिससे कि करो कि औरतों को जो है उनको मिलना चाहिए और अपना फ्रीडम का जो गया उनका जो भी थौट उसको फ्रीडम एक्सप्रेक्स करने का इसका डिमांड करो जो भी सुसाइटी में गलत था उसके प्रती आवाल उठाने के लिए बोलते हैं इसके आगे देखो दरामा स्लेवरी टाइप में होता था ना इसके अंदर जो भी अपर काश्वा लोग है वह अपने से काम करा देते और इसी तरहिके से अपने मन मर्जी तो इसको खतम करना फिर आता है आपका दवेद समाज इसमें क्या है मिली कि आपका ब्रह्मु समाज से यह इंस्पायर है मतलब एजुकेशन उनके लिए भी यहां पर इस ग्रूप के जो भी लोग थे वह भवान पर विस्वास करते थे बट जो भी अंदिविस्वास चीज हो गया ठीक है न उसको छोड़ते थे या फिर ऐसा रिच्वल जैसा ऐसा कोई भी काम जिसे कि लोग वहानी पहुंचे उसको न जो भी modern education है वह सब दिया जाता था साइंस के जो भी चीज है वह सब इसमें पढ़ाया चाता था और इसका मेंली यह मकसद था कि मुस्दिम लोग जो गया उनको भी education जो है वह मिले इसके बाद आपका आता है सिंग सभा मूव्मेंट तो इसमें जो भी reformers थे वह सब सीख थ थे कि जो भी सिखीज में ठीक है यहां पर बदा दें कि यह जो सभा है आपका फॉर्म होगा था अमरित सर में 1873 में एंड लाहॉर इन एटीन सेवंटेना में दो जगा यही जो मतलब लोग जो थे इन्होंने अपना एक organization फॉर्म किया दो जगा अलग-अलग वक्त पर यहा इन्स्ट्रक्शन से सब इनकों मिले सब देख सकते हूं कि यह लोग चाहते थे कि इनका जो समाज है इसके अंदर भेदबाव यह सो ना हो इनको भी पढ़ाई यह सब का मौका मिले और अंदिस्वास चीजों से चुटका रहा पाएं इसमें सिफ इतना ही था नाव यहां प अमेरिका में कैसे जो स्लेवरी था उसका अंत हुआ यहां पर उसी चीज को बताया गया है कि देखो आखे इसके स्टार्टिंग और अंत के बारे में थोड़ा सा बताया गया है कि यूरोपियन एक्स्प्लोर और ट्रेडर जो थे जो कि ऐसे लोग जो दूसरे देश में जा प्ल्सक्रेंट करतें और ये एफरीका से अमेरिका ले आते वहां पर पर नहीं parse kommun को जाम करने से किस तरीके से उनको लेकर जाए जा रहा है एक जैसे दूसरे जगा और वहां पर उनको दूसरे प्लांटर के जो है बेच दिया जा रहा है इस तरह से उनको वापस आने का ही मौका नहीं मिल पाता था अब देखो यह देखा गया कि चलो बहुत जादा यहां से चले गया ठीक है ब्लैक प उठाना शुरू किया उसके बाद अब्राहम लिंक जो यहां पर चला आ रहा है जब सोच सकते हो कि लोग जो है जो भी स्लेवरी कर रहे हैं इतना जादा आवाई उठा सकते हैं मतलब अपने आजादिक लिए तो सिंपल सा बात है कि मैं जो है डेमोक्रेसी यहां का हटने न लोग को कहते हैं कि यहां के जो लोग है ठीक है और में और यहां के लोगों से यहां पर सभी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले सब्सक्राइब करना भूले